Hello friends, M S Excel में सम फ़ंक्शन के सभी फॉर्मूले के बारे में बताएँगे। तो जैसा सम के नाम से ही पता है, सम मीन्स होता है जोड़ना। तो अब सम मीन्स होता है जोड़ना, तो अब हम आपको आज एम एस excel में सम फ़ंक्शन के मैक्सिमम फार्मूलों के बारे में बताएँगे। तो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल ASTech Computer में, और आज की वीडियो हम आपको सम फ़ंक्शन के लगभग लगभग सभी फ़ंक्शन के बारे में डिटेल से बताएँगे। और फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो हमारा आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसे कमेंट करें और इसे अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें, जिससे वो भी इससे लाभ ले सकें। तो आइए अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं एम एस excel को, और बताते हैं कि सम फ़ंक्शन कितने होते हैं और उनका क्या क्या वर्क होता है, कैसे कैसे। तो फ्रेंड्स, अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ से जैसे हमने ये excel को ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पर देखिए सम में आज हम आपको sum, sum if, sum ifs, sum product और सम एस क्यू मतलब स्क्वायर रूट बताएँगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हम पहले यहाँ पर पहले टेबल पे आते हैं, जो ये हमारी आपको सम टेबल दिख रही है, जिसमें एक प्रकार की ये टेबल बताई गई है जहाँ पे कुछ आइटम्स हैं, क्वांटिटी हैं, रेट है और उनका टोटल है। अब जैसे कोई भी क्वांटिटी दस है और उसका रेट है ट्वेंटी फाइव, तो उसका टोटल निकालने के लिए हम यहाँ पर सिंपल सा फार्मूला लगाएँगे, क्वांटिटी का सेल एड्रेस एस्ट्रिक रेट का सेल एड्रेस, और जैसे इंटर करेंगे तो ये हमारा जुड़ करके आ जाएगा। अब इसको हम डबल क्लिक करके यहाँ से इसको ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो हमारा एक एक वैल्यू का आंसर आया है कि सीडी टोटल इतने की हुई, डीवीडी इतने की हुई, मॉनिटर इतने का हुआ, कीबोर्ड इतने का, माउस इतने का, सीपीयू ये, स्पीकर ये, यूपीएस और पावर। अब जैसे हमको इन सभी को रिजल्ट एक ही बार में देखना है तो उसके लिए अब हमको यहाँ पर जोड़ना पड़ता था। पहले हम ये वैल्यू लिखेंगे, फिर प्लस करेंगे, फिर ये वैल्यू लिखेंगे, फिर प्लस करेंगे, तो इसके लिए हमको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। तो यहाँ पर एम एस excel में एक फार्मूला होता है सम, सम मीन्स जोड़ना होता है। तो यहाँ पर हम सम लगाएँगे और जैसे ही ब्रैकेट करेंगे तो ये कह रहा है आपको नंबर वन, नंबर टू, आप इस हिसाब से दे सकते हैं। बाकी फिर यहाँ से आप इसको ड्रैग भी कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे जैसे ही ब्रैकेट बंद करेंगे और इंटर करेंगे तो ये देखिए आपका ये टोटल होकर के आ जाएगा। आप इस तरह भी कर सकते हैं, नहीं एक इससे भी सिंपल तरीका होता है, वो क्या है, आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, जहाँ पे आपका टोटल निकालना है उसके जस्ट नीचे आपको अल्ट के साथ सिर्फ और सिर्फ इक्वल की प्रेस करना है। ये देखिए पूरे रेंज को सिलेक्ट कर लेगा और जैसे इंटर करेंगे आपको ये आंसर आ जाएगा। तो ये तो होता है सम फ़ंक्शन। सम मीन्स होता है जोड़ना, जैसे दो चार छः या दस बीस पचास संख्याओं को हमको एक ही बार में जोड़ना है, एक ही रेंज में जोड़ना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर सम फ़ंक्शन का यूज करते हैं, जो बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में हमको संख्याओं को जोड़ करके बता देता है। तो फ्रेंड्स, आइए अपने टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि सम प्रोडक्ट। अब जैसे यहाँ पर ये सभी प्रोडक्ट थे तो हमको यहाँ पर इनका पहले मल्टीप्लिकेशन अलग अलग करना पड़ा, तो हम फिर यहाँ पर जोड़ करके निकालते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर हम सम प्रोडक्ट का यूज़ करते हैं सम प्रोडक्ट। तो अब हमको यहाँ पर ये टोटल की ज़रूरत नहीं है। अब कह रहा है एरे वन, एरे वन में हम टोटल क्वांटिटी ले लेंगे, फिर कॉमा करेंगे, कह रहा है एरे टू, एरे टू में आप रेट ले लेंगे जिसका हमको मल्टीप्लिकेशन कराना है वो ले लेंगे और ब्रैकेट बंद करेंगे और जैसे इंटर करेंगे ये देखिए आपका सेम वही रिजल्ट आया जो रिजल्ट हमारा यहाँ पर आंसर आ रहा है। तो यहाँ पर सम प्रोडक्ट के माध्यम से आपको यहाँ पर इन संख्याओं को मल्टीप्लिकेशन करने की ज़रूरत नहीं होगी और यहाँ पर आप एक ही बार में सम प्रोडक्ट के माध्यम से इसका मल्टीप्लिकेशन करके आंसर ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो हो गए हमारे सम और सम प्रोडक्ट। अब हम आपको बताते हैं सम एस क्यू, मतलब सम एस क्यू मतलब सम स्क्वायर रूट। अगर यहाँ पर कुछ संख्याएं हैं तीन और पाँच और इनको हम इनकी संख्याओं को हमको स्क्वायर रूट करके जोड़ना है, यानी तीन का स्क्वायर रूट करते हैं तो नौ और पाँच का करते हैं तो पच्चीस, पच्चीस और नौ चौंतीस यहाँ पे आना चाहिए। तो इसको हमको फिर लॉन्ग प्रोसेस करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको सिर्फ लिखना है सम एस क्यू और टैप करना है। अब कह रहा है पहली संख्या क्या है, फिर कॉमा, अब दूसरी संख्या क्या है। अब आप जैसे इसको ब्रैकेट बंद करके इंटर करेंगे देखिए आपका थर्टी फोर आ गया है। उसी हिसाब से हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं सर एस क्यू, पहली संख्या ये हो गई, दूसरी संख्या हमारी ये हो गई। हमने इसको ब्रैकेट बंद किया और इंटर किया तो ये भी हमारा रिजल्ट आ गया। इसी हिसाब से हम यहाँ पर इस संख्या का भी निकाल लेते हैं सम एस क्यू मतलब स्क्वायर रूट, फर्स्ट संख्या कॉमा मतलब फर्स्ट नंबर और कॉमा सेकेंड नंबर, जैसे इंटर करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा sum S Q means square root. यहाँ पर हमने आपको एक ही टेबल पर सम, सम प्रोडक्ट और सम स्क्वायर रूट के फंक्शन बता दिए हैं। अब हम आइए आपको ले चलते हैं सम इफ की तरफ। अब फ्रेंड्स सम इफ क्या होता है? अब जैसे यहाँ पर कोई भी एक वैल्यू लिखी हुई है, अब यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे हमको यहाँ पर सम करना होता है तो हमको हमने आपको बताया कि अब यहाँ पे अल्ट और इक्वल करेंगे तो ये हमारा जुड़ करके वैल्यू आ जाएगी। लेकिन ये तो सभी की वैल्यू निकल कर आ रही है। लेकिन अगर हमको किसी पार्टिकुलर वैल्यू का निकालना, जैसे मान लीजिए हमको यहाँ पर निकालना है मंडे टोटल, तो मंडे का टोटल निकालने के लिए आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि मंडे आपका यहाँ पे आप इक्वल लगाएंगे, मंडे ये है, फिर मंडे ये है, फिर मंडे ये है, फिर आपका मंडे यहाँ पर है, फिर मंडे यहाँ पर है। अब इसमें बहुत टाइम लग रहा है। अगर आप लेकिन यहाँ पर सम लगा लेते हैं, यानी आपने कहा कि इक्वल सम लगाया हमने, फिर ये किया तो फिर इतनी वैल्यू बच रही है, तो ये हमारा आंसर नहीं दे पाएगा। तो इसके लिए अब जब हमको किसी भी कंडीशन के आधार पर सम करना होता है तब हम वहाँ पर सम इफ़ का यूज़ करते हैं। यानी जब हमको किसी भी एक कंडीशन के आधार पर सम करना है तो हम वहाँ पर एक कंडीशन का यूज़ करते हैं सम इफ़ का। हम यहाँ पे इस संख्याओं को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, सर हमको यहाँ पर निकालना मंडे का टोटल। तो मंडे का टोटल निकालने के लिए जैसे भी हमने आपको बताया कि जब हम इस संख्याओं को लेते हैं, प्लस इस संख्या को लिया, प्लस इस संख्या को लिया, प्लस इस संख्या को लिया, प्लस इस संख्या को लिया। अब जैसे हम एंटर करेंगे आंसर तो आ गया, लेकिन अगर यहाँ पर ये ट्यूसडे भी मंडे हो गया तो क्या ये संख्या बढ़ेगी? नहीं बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि ये हमने रेंज नहीं दिया हुआ है, हमने सिर्फ पार्टिकुलर मंडेज को भी जोड़ा हुआ है। तो इसके लिए अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर अब हम लगाते हैं सम इफ. इसके लिए आप यहाँ पर लगाएंगे सम इफ. अब ये हमारा पॉइंट आता है, पहला पॉइंट आता है रेंज। रेंज मीन्स आपको क्या रेंज देनी है, रेंज जो हमारा है आपको क्या निकालना है, डे निकालना है, तो आप डे का रेंज दे देंगे जहाँ से आपको जहाँ तक का रेंज चाहिए। तो हमने डे का रेंज दे दिया। अब यहाँ हमने लगाया कॉमा। अब कह रहा है क्राइटेरिया। फ्रेंड्स क्राइटेरिया बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्राइटेरिया किस तरीके से लगता है, आज के टेबल में हम आपको क्राइटेरिया के बारे में पूरा एक्सप्लेन बताएंगे। क्राइटेरिया किस किस तरीके से लगा सकते हैं और किस किस क्राइटेरिया का क्या क्या यूज होता है। तो फ्रेंड्स इसके लिए सबसे पहले मैंने बताया कि क्राइटेरिया लगाने के लिए आपको शिफ्ट के साथ डबल इन्वर्टेड कॉमा का यूज करना होता है। और यहाँ पे क्राइटेरिया आपको क्या चाहिए, मंडे चाहिए, तो आपको यहाँ पर लिख देना है मंडे। हमने ब्रैकेट इन्वर्टेड कॉमा बंद किया, कॉमा किया, आप कह रहा है सम रेंज, सम रेंज आपको क्या चाहिए, अमाउंट चाहिए, हम अमाउंट को ले लेते हैं, हम ब्रैकेट बंद करते हैं और जैसे इंटर करते हैं तो ये देखिए ये हमारा आंसर आ चुका है। अब देखिए फ्रेंड्स आंसर वही आ रहा है, लेकिन अब अगर हम यहाँ पर मंडे के ट्यूसडे को मंडे कर देते हैं तो देखिए ये हमारा आंसर बढ़ जाएगा। तो इस हिसाब से हम यहाँ पर क्राइटेरिया को लगा करके अपने रिजल्ट ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम इस मंडे को फिर से ट्यूसडे कर देते हैं, ये हमारा आंसर आ गया ट्यूसडे का। अब देखिए फिर से हमारा रिजल्ट वही आ चुका है। लेकिन अब जैसे हमको यहाँ पर मंडे के अलावा ट्यूसडे चाहिए तो हम यहाँ पर ट्यूसडे का भी निकाल सकते हैं, बस हमको यहाँ पर मंडे के स्थान पर ट्यूसडे देना होगा। तो देखिए ये हमारा आंसर यहाँ पर आ चुका है। तो मंडे के स्थान हमने ट्यूसडे ले लिया, अब हमारा ट्यूसडे का टोटल आ चुका है।
तो फ्रेंड्स मैं आपसे ये निवेदन करूँगा कि अगर आपको ये फार्मूला समझने में प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ आप इस फार्मूले को स्टेप बाय स्टेप लिखते चलें अपनी कॉपी में कहीं पर भी, जिससे आपको इस फॉर्मूले को समझने में प्रॉब्लम ना हो। फिर से मैं बता देता हूँ, मंडे टोटल निकालने के लिए आपको यहाँ पर लिखना है सम इफ और देना है रेंज। रेंज देने के बाद हम फिर यहाँ पर लगाएंगे कॉमा, अब देंगे क्राइटेरिया। क्राइटेरिया हमने बताया डबल नोट कॉमन होना चाहिए और हम यहाँ पर देंगे मंडे, नोट कॉमा बंद किया। अब हम यहाँ पर देंगे सम रेंज और सम रेंज हमने दे दिया यहाँ से यहाँ तक का। अब हमने ब्रैकेट बंद किया और ये देखिए हमारा जुड़ कर के आंसर आ चुका है। अब तो फ्रेंड्स अब हमको जैसे देखना है कि वाइट हैट कितने की बिकी हुई है या येलो हैट कितने की बिकी हुई है, तो इसके लिए हम यहाँ पर अब वाइट हैट या येलो हैट का हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं। हमने यहाँ लिखा वाइट हैट टोटल। अब वाइट हैट का टोटल निकालने के लिए आपको यहाँ पर देना है सम इफ ब्रैकेट में, अब आप रेंज देंगे आइटम का। आइटम का रेंज देने के बाद अब हम यहाँ पर नोटेड कॉम देंगे वाइट हैट, नोट कॉम बंद किया। अब यहाँ पे सम रेंज हम यही दे देंगे। इस रेंज को देने के बाद ब्रैकेट बंद करके जैसे इंटर करेंगे फ्रेंड देखिए यहाँ पर आंसर हमारा जीरो आ रहा है। जीरो क्यों आ रहा है, अब यहाँ पर ध्यान से देखिए तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका क्राइटेरिया लिखा हुआ है यहाँ पर वाइट और हैट के बीच में एक स्पेस दिया गया, जबकि यहाँ पे हमने क्राइटेरिया में स्पेस नहीं दिया हुआ है। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि क्राइटेरिया आपका जो भी टेबल में दिया हुआ है या जो भी आपके सिलेक्टेड शीट में या जो भी सिलेक्टेड एरिया में दिया हुआ वही क्राइटेरिया को आपको यहाँ पर लिखना है। अगर आपने क्राइटेरिया में थोड़ा भी मिस्टेक किया तो आपका ये आंसर नहीं देगा। अब हम यहाँ पर वाइट हैट के स्थान पर एक स्पेस देते हैं और जैसे इंटर करते हैं तो ये देखिए हमारा आंसर यहाँ पर आ चुका है, जबकि वाइट हैट यहाँ पर है 530 की और यहाँ पर वाइट हैट है 650 की। इन दोनों को जोड़ दिया, यहाँ पर 1180 आ गया। अब फ्रेंड्स आपको ये भी ध्यान देना है, अगर आपने क्राइटेरिया में यहाँ पे आपने डबल स्पेस दिया हुआ है तो अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक वैल्यू पे जुड़ेगा, क्योंकि एक वैल्यू में सिंगल स्पेस है और एक वैल्यू में डबल स्पेस है, जब आपकी जबकि आपके अपने क्राइटेरिया में सिर्फ और सिर्फ सिंगल स्पेस ही दिया हुआ है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है कि आपको टेबल बनाते समय इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखना है कि आप वहाँ पर एक्स्ट्रा स्पेस का यूज ना करें, अन्यथा ये स्पेस के कारण आपके रिजल्ट को गलत बता देगा। तो फ्रेंड्स आइए अपने टॉपिक अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं। ये था निकाला सिर्फ और सिर्फ वाइट हैट का टोटल, लेकिन अब अगर हमको निकालना है कि सिर्फ और सिर्फ हैट कितने की बिकी हुई है, यानी हैट से कितने की सेल हुई है या कितने का अमाउंट प्राप्त हुआ है, तो उसके लिए हम यहाँ पर लिखते हैं, हमको चाहिए हैट का टोटल। अब हम यहाँ पर हेड का टोटल निकालेंगे, हम करेंगे सम इफ ब्रैकेट में अब हम रेंज देंगे आइटम का ही और फिर कॉमा देंगे और इन्वर्टेड कॉमा बाद हम लिख देंगे हेड, इन्वर्टेड कॉमा बंद करेंगे और यहाँ पर हम दे देंगे सम रेंज अमाउंट। अब इतना करने के बाद हम जैसे इंटर करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स ये आंसर हमारा जीरो आ रहा है। जीरो क्यों आ रहा है? क्योंकि आपको पता है कि क्राइटेरिया यहाँ पर हमने सिर्फ और सिर्फ हेड दिया है और यहाँ पर हेड किसी में नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम आपको एक नई चीज़ बताएंगे। अगर आपके किसी भी सेल रेंज के पहले जो आपने क्राइटेरिया दिया था उसके पहले कुछ भी वर्ड लिखा हुआ है, कुछ भी, चाहे वो एक वर्ड हो, दो वर्ड हो, दस वर्ड हो या पचास वर्ड हो, उससे मतलब नहीं होता। अगर सेंटेंस के पहले कुछ भी वर्ड लिखा हुआ है तो उसके पहले आपको सिर्फ और सिर्फ एक लगाना क्या है, एस्ट्रिक। एस्ट्रिक क्या करता है, अब हेड के पहले कुछ भी हो, चाहे वो ब्लैक हो, वाइट हो, येलो हो, ब्लू हो, ग्रीन हो, कुछ भी हो, वो सभी हेड का टोटल निकाल करके आपको दे देगा। जैसे ही आप हम इंटर करते हैं तो ये देखिए आपका ये हेड का टोटल निकल करके आ चुका है। तो फ्रेंड्स ये तो है हमारा सम इफ के कुछ पॉइंट्स। अब हम आपको आगे ले चलते हैं। अब जैसे अब हमको यहाँ पर निकालना है टी शर्ट का टोटल। अब टी शर्ट का टोटल निकालने के लिए हम वहाँ पर फिर से वही करेंगे सम इफ, अब रेंज देंगे फिर से आइटम की, कॉमा, अब इन्वर्टेड कॉमा में हम लिखेंगे टी शर्ट, इन्वर्टेड कॉमा बंद करेंगे, कॉमा लगाएंगे। अब यहाँ पर हम अमाउंट का सम रेंज दे देंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे और इंटर करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स आंसर हमारा जीरो आ रहा है। जीरो क्यों आ रहा है? क्योंकि हमने बताया कि यहाँ पर टी शर्ट कोई भी क्राइटेरिया एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हमने बताया कि टी शर्ट के पहले यहाँ पर रेड, वाइट, ब्लू, येलो बहुत से टी शर्ट हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक लगाना है एस्ट्रिक। अब हम जैसे इंटर करेंगे तो फिर भी आंसर हमारा जीरो ही बताएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टी शर्ट के पहले तो रेड, वाइट, ब्लू, येलो है और टी शर्ट के बाद भी यहाँ पर आपको कुछ लिखा हुआ जैसे लार्ज, मीडियम, स्मॉल, तो इसके लिए आप टी शर्ट के बाद भी एस्ट्रिक लगा देंगे। अब जैसे इंटर करेंगे तो ये देखिए हमारा आंसर निकल करके आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने आपको क्राइटेरिया निकालने के या लगाने के कई तरीके बता दिए हैं। ये तो पॉइंट हमारा चल रहा है अभी सम इफ का ही। अब हम आइए आपको ले चलते हैं सम इफ की अगले टेबल की तरह, जो ये हमारी एक टेबल बनी हुई है। अब फ्रेंड्स जैसे यहाँ पर हमको देखना है कि अब हम चाहते हैं कि हमको यहाँ पर अगर वाई माउस या कीबोर्ड का निकालना है टोटल, तो उसके लिए हमने आपको बताया है कि अगर हमको यहाँ पर माउस का टोटल चाहिए तो हम वहाँ पर लगाएंगे सम इफ और हम रेंज दे देंगे प्रोडक्ट का और यहाँ पर हम कॉमा लगा देंगे और इन्वर्टेड कॉमा में लिख देंगे माउस माउस इन्वर्टेड कॉमा बंद कर देंगे। अब यहाँ पर हम क्वांटिटी का अगर सेल रेंज दे देते हैं, इन्वर्टेड कॉमा बंद कर देते हैं। अब देखिए ये माउस का सिर्फ और सिर्फ दो ही बता रहा है, ये छः और ये छः, जबकि इसने वायरलेस माउस को छोड़ दिया है। क्यों? क्योंकि हमने अब अभी आपको पिछले टेबल बताया है अगर आपको माउस के पहले वायरलेस माउस भी चाहिए तो इसके लिए यहाँ पे आप क्या लगाना पड़ेगा, एस्ट्रिक। जैसे हम एस्ट्रिक लगाएंगे तो ये देखिए यहाँ पे सभी माउस का टोटल निकल करके आ चुका है। लेकिन फ्रेंड्स अब देखिए यहाँ पर अगर हमको, हम यहाँ पर थोड़ा सा इस एरिया को बड़ा कर लेते हैं, इससे आपको समझने में दिक्कत ना हो। अब फ्रेंड जैसे मान लीजिए हमको यहाँ पर इक्कीस पच्चीस जीरो सात का टोटल चाहिए, यानी इक्कीस पच्चीस जीरो सात को कितने का, कितने क्वांटिटी में, मात्रा में हमारे पास आइटम बिके हुए हैं, तो फिर हम यहाँ पर करेंगे सम इफ ब्रैकेट में अब हम दे देंगे एरिया पिन कोड का, फिर कॉमा करेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अगर हम डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाते हैं, हमको चाहिए इक्कीस पच्चीस जीरो सात, इन्वर्टेड कॉमा बंद किया और हमको क्वांटिटी का सिलेंडर्स लिया हमने, मिस्टेक हो चुका है, यहाँ पर सम रेंज इसने नहीं लिया हुआ है, कॉमा किया हमने, अब सब रेंज ले लिया हमने ये। अब जैसे हम एंटर करेंगे तो ये देखिए हमारा थर्टी वन आ गया। लेकिन फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर आपको एक चीज़ और बताना चाहेंगे, अगर हम यहाँ पर क्राइटेरिया में अब हम यहाँ पर अगर इन्वर्टेड कॉमा नहीं लगाते हैं कुछ इस तरह से, तो भी हमारा आंसर वही आएगा। क्यों? क्योंकि अगर क्राइटेरिया कोई नंबर है, यानी नॉर्मल नंबर है, किसी प्रकार का number, only for number, date वगैरह कुछ भी नहीं है, तो आपको वहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर जैसे हमको चाहिए यहाँ पर बाईस बारह दो हज़ार तेईस का टोटल, तो हमको यहाँ पर हमको क्राइटेरिया इन्वर्टेड कॉमा देना पड़ेगा। यानी सम इफ हमने कहा हमको डेट चाहिए। अब हम यहाँ पर अगर यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा नहीं देते हैं, बाईस बारह दो हज़ार तेईस कॉमा कर देते हैं, अब सम रेंज देते हैं, तब देखिए आपका आंसर नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि इसने बाईस बारह को ये डेट है तो इसके लिए आपको यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाना पड़ेगा। यहाँ भी और इसको बंद करने के लिए भी आपको पता है डबल कॉमा लगाएंगे, जैसे आंसर करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। फ्रेंड्स अगर हम चाहते हैं कि हम बाईस के ऊपर जितनी भी डेट हैं तेईस चौबीस पच्चीस उन सभी का टोटल आ जाए, तो इसके लिए हम यहाँ पर इसके पहले यहाँ पर एक लगा देते हैं ग्रेटर देन, और जैसे इंटर करेंगे तो ये देखिए हमारा आंसर आ चुका है। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि बाईस बारह के पहले जो भी है उसका रिजल्ट आए, तो हम यहाँ पर लगा देंगे लेस देन। लेस देन करने पे आंसर जीरो आए, क्योंकि बाईस के पहले कोई डेट का आंसर आया ही नहीं है।
इसको हम आपको डेट चेंज करके दिखा देते हैं। हम यहाँ पर अगर बाईस के स्थान पर तेईस कर देते हैं, अब देखते हैं तो अब ये ट्वेंटी वन आ रहा है, यानी ये ये और ये तीनों का ये ट्वेंटी वन आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया। अगर हम यहाँ पर अब इक्वल टू लगा देते हैं, हमने कहा ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो अब देखिए ये आपको सबका टोटल निकाल करके कुछ इस प्रकार से दिखा देगा। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया हमारा आपका पॉइंट सम इफ. अब फ्रेंड्स हम यहाँ पर देख लेते हैं कि ये हमारे सामने जैसे माउस इक्कीस पच्चीस जीरो सात के डेट का है और इक्कीस पच्चीस जीरो सात वायरलेस माउस भी है। तो फ्रेंड्स अब आपको बताते हैं सम इफ्स। सम इफ हो चुका है। अब हम आपको बता देते हैं सम इफ्स। सम इफ्स के लिए हम आपको किस एक और टेबल पर चलते हैं। जो हमने आपको एक टेबल बताई थी काउंट की, ये फ्रेंड्स टेबल आपको याद ही होगा। अब फ्रेंड्स ये देखिए, अब जैसे हम यहाँ पर चाहते हैं कि हमको यहाँ पर किसका टोटल चाहिए, हम चाहते हैं जिनका रीजन नॉर्थ हो और स्टेट कर्नाटका हो या केरल हो, उनका टोटल हमको चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पर इस हिसाब से निकाल सकते हैं और इस हिसाब से निकाल सकते हैं। आपको पहले सिंपल तरीका दिखा देते हैं। हमने कहा यहाँ पर सम टिप्स और अब हम इसमें देते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको, आपको सबसे पहले क्या देना है, सम रेंज। सम रेंज आपको क्या देनी है, जिसका आपको टोटल निकालना है। फिर कॉमा, अब कह रहा है criteria range one, criteria range one हम ये सिलेक्ट करेंगे। अब कॉमा, अब इसमें क्राइटेरिया क्या चाहिए, क्राइटेरिया हमको चाहिए नॉर्थ, नॉर्थ कॉमा बंद करेंगे। फिर कॉमा, अब कह रहा है criteria range two, criteria range हमने टू दिया। फिर कॉमा, अब इसमें क्राइटेरिया अच्छा चाहिए, इसमें चाहिए आपको केरला, नोट कॉमा बंद कीजिए, ब्रैकेट बंद कीजिए और इंटर कीजिए। तो ये हमारा निकल करके आ चुका है। तो, तो फ्रेंड्स अब हम आपको इसको दूसरी टेबल माध्यम से बताते हैं। यहाँ पर जैसे हमारा कोई वैल्यू लिखी हुई है, हम यहाँ पर करेंगे आपको सम टिप्स। अब यहाँ पर सम रेंज, आप रेंज वही दे देंगे। अब कॉमा, अब क्राइटेरिया हम पहला ले लेंगे रीजन का ले लिया हमने। फिर कॉमा, अब क्राइटेरिया हमारा क्या होगा, क्राइटेरिया हमारा रीजन होगा। अब हम यहाँ पर सेकेंड रेंज लेंगे स्टेट वाला, स्टेट ले लिया हमने। अब यहाँ पर क्राइटेरिया हमारा स्टेट होगा। अब हम यहाँ पर ब्रैकेट बंद करेंगे और इंटर करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी देखिए यहाँ पर आंसर जीरो आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर अभी हमने रीजन और स्टेट को भी सिलेक्ट नहीं किया है। अब हम जैसे यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं नॉर्थ और यहाँ हमने कर दिया केरला। जैसे ही करेंगे देखिए आपका सेम आंसर वहीं पर आ चुका है। अब जैसे हमने इसको कर दिया साउथ, जैसे इंटर करेंगे तो अब देखिए साउथ केरला में इतनी की सेल्स हुई है। और अगर हम यहाँ पर साउथ कर्नाटका कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए सिर्फ और सिर्फ बारह हज़ार की हुई है। लेकिन हम यहाँ पर नॉर्थ कर देते हैं तो देखिए ये सेल्स हमारी उनचास हज़ार की हुई है। तो इस हिसाब से हम यहाँ पर सम इफ्स के माध्यम से दो या दो से अधिक कंडीशन को एक बार में उसका काउंट करके रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने आपको sum, sum if, sum ifs, sum product और सम स्क्वायर रूट के बारे में इन सभी टेबल्स के माध्यम से बता दिया है। उम्मीद करते हैं ये हमारा वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। अगर इसमें वीडियो में आप समझने में कोई प्रॉब्लम आई हो तो आप इसको पॉज कर करके इसको अच्छे से एक्सरसाइज कीजिए और उसके बावजूद भी अगर आपको इस वीडियो में किसी पॉइंट को समझने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। उस टॉपिक को हम और एक्सप्लेन से किसी और नए टेबल के माध्यम से आपको और अच्छे तरीके से बताने का प्रयास करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो हमारा आपको पसंद आता है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें जिससे वो भी इससे लाभ ले सकें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।